Good morning, नमस्ते, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। हाजिर मैं आज आपके सामने GCP का नया लेक्चर लेके, जिसमें आज हम बेहद खास बात करने वाले हैं zones, region and multi region के बारे में। दोस्तों GCP के अंदर अगर आपने अपनी बुनियाद को मजबूत करना है तो आपको पहले कॉन्सेप्ट समझना पड़ेगा Multi-region का। क्यों? क्योंकि GCP बाकी क्लाउड से बहुत चीजों में अलग है। और मैं आपको यह भी बता दूं कि जस्ट because of इसकी यूनिक सर्विसेज, इसके APIs, Anthos जैसी सर्विस, इन सब चीजों की वजह से हो सकता है कि अगले 3 से 4 सालों में GCP number 1 पे आ जाए। GCP के पास बहुत ऐसी काबिलियत है, इस क्लाउड के अंदर ऐसी ताकत है जिसकी वजह से ये आज AWS और Azure के बराबरी में खड़ा है और बहुत सारी बड़ी कंपनीज इसकी तरफ अट्रैक्ट हो रही हैं, फिर चाहे वो प्रॉक्टर एंड गैम्बल हो या फिर कोई और बड़ा नाम हो, हिंदुस्तान यूनिलीवर या और बड़े बड़े नाम हैं। तो दोस्तों GCP जो है इसके अंदर इस कॉन्सेप्ट को समझना जरूरी है कि zone, रीजन्स और Multi-region ये क्या होता है। इसके बारे में मैं आज आपको इतनी डिटेल में बताऊंगा कि शायद आपको किसी प्लेटफॉर्म पे जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी या किसी प्लेटफॉर्म पे वो बुनियादी बातें नहीं बताई जाएंगी जो आज के लेक्चर में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं। बेहद खास बातें होने वाली हैं, बेहद दिलचस्प बातें होने वाली हैं और ये बुनियाद है दोस्तों। GCP के अंदर मैं बहुत डिटेल में लेक्चर लेके आने वाला हूं, ना सिर्फ एसोसिएट क्लाउड इंजीनियर के बल्कि प्रोफेशनल सर्टिफिकेशन जो इसकी होती है वो भी आप निकाल पाएंगे। तो मैं कोशिश करूंगा कि इस सीरीज को भी अपनी एज यूजुअल जो पुरानी सीरीज रही है, जो बहुत डिटेल में है, Google cloud भी उतनी ही डिटेल में आपको दे पाऊं। हाँ, ये बात सही है कि कुछ वक्त से जो वीडियोस हैं वो नहीं आ पाई थी क्योंकि आपको पता है कि मेरी तबीयत खराब थी और मैं आपसे मुखातिब नहीं हो पा रहा था। लेकिन अभी जो है मैं कोशिश करूंगा कि आपके पास रेगुलर वीडियोस आ जाएं। बहुत जल्दी मैं आपको लैब पर भी लेकर चलूंगा और इसकी बेसिक लैब्स भी हम लोग करना स्टार्ट कर देंगे। तो आज का बुनियादी लेक्चर है, बेसिक बातें करने वाले हैं कि zone क्या होता है, region क्या होता है, Multi-region क्या होता है। लिखवाऊंगा भी, नोट्स बनाते रहिएगा एज यूजुअल जैसे आप बनाते हैं सभी सीरीज के, इस सीरीज के भी बनाइएगा क्योंकि GCP यहां से पढ़ने के बाद या मेरे यूट्यूब पे देखने के बाद कोई ऐसी चीज मैं नहीं छोड़ूंगा। हो सकता है वक्त लगे इस सीरीज को तैयार होने में, लेकिन मैं कोई ऐसी चीज नहीं छोड़ूंगा जिसके लिए आपको किसी इंस्टीट्यूट में या किसी प्लेटफॉर्म पे जाना पड़े। इस चीज की मेरी गारंटी है, ठीक है। तो अब जरा हम बात करते हैं कि भाई zone क्या होते हैं, रीजन्स क्या होते हैं और मल्टी रीजन्स क्या होते हैं। देखिए Google cloud एक कितना दिलचस्प क्लाउड है कि ये Multi-region का कॉन्सेप्ट लेके आया है और इनके Multi-region में बेसिकली मैं आपको बता दूं कि Multi-region के अंदर गूगल के पास तीन region है, जिसको एक को ये कहता है यूएस, एक को ये कहता है यूरोप और एक को ये कहता है एशिया पैसिफिक। गूगल कहता है भाई मेरे पास तीन region है, multi region, Asia Pacific. Multi region में तीन multi region इनके पास है, US, Europe and Asia Pacific. और यूएस के अंदर फिर इसके पास तरह तरह के रीजन्स है। यूएस के अंदर भी अगर आप देखेंगे तो इसके पास आयोवा है, इसके पास जो है टोरंटो है, ठीक है, तो यूएस भी है, इसमें नॉर्थ अमेरिका भी है, साउथ अमेरिका भी इन्वॉल्व है और कनाडा भी इन्वॉल्व है। तीनों के तीनों जो आसपास की जगह है, यानी कि नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका और जो आपका कनाडा है, उन तीनों के अंदर इसने अपने रीजन्स बनाए हुए हैं। फिर वो आयोवा हो, टोरंटो हो या और कोई जगह हो, जैसे कि अलग अलग नाम से है, एशबर्न है, है ना, और बाकी बहुत सारी जगह है। तो यूएस के अंदर आपको मल्टीपल रीजन्स मिलेंगे और उन रीजन्स के अंदर आपको तीन तीन zone मिलेंगे। आयोवा एक एक्सेप्शन है जिसके अंदर चार zone है, A, B, C and F। ये चार zone आपको आयोवा के अंदर मिलेंगे। बाकी सारे zone पूरी दुनिया में जितने भी Google cloud के हैं सभी के अंदर आपको तीन zone नजर आएंगे, सभी में तीन zone होते हैं, यानी हर region के अंदर, every region we have three zones। अब सवाल ये भी आता है कि सर ये zone होता क्या है, तो ये सारी बातें अभी हम डिस्कस करेंगे कि एक region के अंदर तीन zone होते हैं। So region is nothing but a collection of zone। आप ये कह सकते हो कि region कुछ नहीं है, region zone का कलेक्शन है, उसलिए हम उसको region बोलते हैं। एक नाम हमने दे दिया। जैसे मैं आपसे कहूं कि भाई आप जो आपका जैसे कोई होते हैं ना, किसी कई चीजों के लिए हम नाम दे देते हैं, जैसे कि मिसाल के तौर पे हमने कहा पीपल, चलो ये एक टर्म ले लेते हैं पीपल। अब पीपल क्या होता है? पीपल अपने आप में कुछ नहीं होता। जब बहुत सारे लोग इकट्ठे हो जाते हैं उसको हम पीपल कहते हैं कि काफी सारे लोगों को हम एड्रेस कर रहे हैं। तो पीपल अपने आप में तो कुछ नहीं है, बहुत सारे लोगों को मिलाकर हमने कह दिया, एक टर्म होती है पीपल, है ना। तो इसीलिए कभी पीपल्स नहीं होता अंग्रेजी में, ठीक है, तो पीपल होता है। तो ऐसे ही region जो है वो अपने आप में कुछ नहीं है, वो जोन्स का कलेक्शन है, आप ऐसा समझो, ठीक है। तो region के अंदर zone होते हैं। फिर एक तीसरी सर्विस भी इनके पास है जो कि अदर क्लाउड के पास नहीं है, वो है multi region. ये आपको multi region एनवायरनमेंट भी प्रोवाइड कराते हैं। गूगल कहते हैं कि भाई हमारा इंटरनली जो नेटवर्क है वो आपस में कनेक्टेड है, ये हमारा आपस में इंटरकनेक्टेड है केबल्स के थ्रू, सी केबल्स के थ्रू। हमारा जो पूरा रीजन्स हैं जितने हमारे बने हुए हैं सारे कॉन्टिनेंट से वो केबल के थ्रू जुड़े हुए हैं, तारों के थ्रू जुड़े हुए हैं, सी केबल्स के थ्रू। और वो कहते हैं कि हम आपको एक फास्ट नेटवर्क प्रोवाइड कराते हैं। अब यहां पर सवाल यह भी आता है कि आखिर ये zone, region या multi region की हमें जरूरत क्यों पड़ी या किस कॉन्सेप्ट के लिए। तो जो रीजन है, बुनियादी रीजन जो है वो क्या है? पहला है हाई अवेलेबिलिटी, जिसकी वजह से आपको इसकी जरूरत पड़ी? हाई अवेलेबिलिटी। यानी आप ये चाहते हैं कि भाई मेरा जो सिस्टम है या मैं क्लाउड से जो सर्विस ले रहा हूं वो 24/7 और 365 साल के दिन लगातार वो सर्विस चलती रहे। तो इसके लिए मैं चाहता हूं कि मुझे एक ऐसा एनवायरनमेंट मिले जहां मेरी चीजें डाउन ना हो। तो फिर उसके लिए गूगल कहता है कि भाई अगर आप ऐसा एनवायरनमेंट चाहते हैं तो बजाय सारी चीजों को जोनल बनाने के आप चीजों को रीजनल बनाएं, ठीक है। इसके आप एग्जाम्पल क्या ले सकते हैं कि आपको 3 सर्वर बनाने हैं, तो गूगल कहता है कि बॉस ये तीनों सर्वर जो आप बनाओगे ना, आप एक zone के अंदर मत बनाओ, आप एक इस zone में बनाओ, एक इस zone में बनाओ और एक इस zone में बनाओ, अलग अलग zone में बनाओ। अब आप कहोगे सर ये zone होता क्या है? तो भाई ये zone कुछ नहीं होता, ये डेटा सेंटर होता है, और जिसकी कहानी मैं आपको पिछले वीडियोज में बता चुका हूं। ये एक फिजिकल डेटा सेंटर ही होता है बैक एंड पे, ठीक है। तो अगर आप बैक एंड पे देखेंगे तो गूगल के बड़े बड़े डेटा सेंटर बने हुए हैं अलग अलग जगहों पे, जिनके नाम पर उसने region रखा है। जैसे टोरंटो के अंदर उसके डेटा सेंटर बने हुए हैं, एशबर्न के अंदर उसके डेटा सेंटर बने हुए हैं, यूरोप की बात करें तो लंदन में उसके डेटा सेंटर बने हुए हैं, फ्रैंकफर्ट में उसके डेटा सेंटर बने हुए हैं, और भी जगह है। तो ये वो रीजन्स कहलाते हैं जहां जहां इनके डेटा सेंटर होते हैं, और जिस जगह पे डेटा सेंटर होते हैं उसे zone कहते हैं। तो लंदन के अंदर मिसाल के तौर पे 3 अलग अलग जगह पे इनके डेटा सेंटर बने होंगे, और एक को कहा जाएगा zone 1A, एक को कहा जाएगा 1B, एक को कहा जाएगा 1C। ABC generally रहता है, zone के साथ अल्फाबेट लगे होते हैं, 1 की जगह ABC आप कह लें, zone A, zone B, zone C। ऐसे फ्रैंकफर्ट में zone A बना होगा, एक दूसरी लोकेशन पे zone B बना होगा, तीसरी लोकेशन पे zone C बना होगा। ऐसे ही एशिया के अंदर भी मल्टीपल रीजन्स हैं, जैसे कि अब तो खैर हिंदुस्तान में मुंबई में भी है, दिल्ली में भी है, तो इनके मल्टीपल रीजन्स हैं। इंडिया के अंदर दो कंट्री में, मतलब एक कंट्री में दो region भी हो सकते हैं, ये भी याद रखिएगा। ऐसा नहीं है कि एक कंट्री में एक ही region होगा। मिसाल के तौर पर अमेरिका में तो बहुत सारे हैं, इंडिया में भी इनके पास मुंबई और दिल्ली के अंदर है, बाकी अदर कंट्रीज में भी है, जैसे हांगकांग में है, ताइवान में है, ऑस्ट्रेलिया के सिडनी में है। अलग अलग जगह इन्होंने अपने region बनाए हुए हैं और उसके अंदर ये क्या बनाते हैं, zone बनाते हैं। zone क्या होता है? एक डेटा सेंटर होता है। डेटा सेंटर क्या होता है? जहां मेरे सर्वर रखे हुए हैं, मेरी स्टोरेज रखी है, फिजिकल स्टोरेज, फिजिकल सर्वर जहां गूगल ने रखा है, बनाया है, उस जगह को कहते हैं डेटा सेंटर, और वो डेटा सेंटर रिप्रेजेंट होता है यहां पे zone के द्वारा, ठीक है। अब एक और सवाल मैं आपको बता दूं, इंपॉर्टेंट बात आपको बता दूं कि दो zone के दरमियान, एक region के अंदर दो zone है। फॉर एग्जांपल ये मुंबई region है, और मुंबई में मेरे पास तीन zone अवेलेबल है, zone ए, zone बी और zone सी। तीन zone मेरे पास अवेलेबल है। तो याद रखिएगा तीनों के बीच में या इन दो zone के आपस में, ये दो zone जो है इसमें जो डिफरेंस होगा वो होगा 100 माइल्स का, यानी दो zone के दरमियान जो डिफरेंस होता है वो 100 माइल्स या उससे ज्यादा का होता है दो zone के बीच में। ऐसे zone बी और zone सी के बीच में भी 100 माइल्स का डिस्टेंस होगा। ये क्यों रखा जाता है, ये सवाल भी आपके दिमाग में आ सकता है कि सर ऐसा क्यों। देखिए मुंबई अगर मैं एक region रिप्रेजेंट कर रहा हूं तो इसका ये बिल्कुल मतलब नहीं है कि तीनों जो zone है वो मुंबई में ही होंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये वैसे भी अपने डेटा सेंटर्स को बहुत सिक्योर रखते हैं, उसे कभी डिस्क्लोज नहीं करते कि ये बता दें कि यहां से मेरी सर्विस चल रही है, फिर तो कोई भी जाके वहां पे पंगा कर सकता है। तो ऐसा कभी नहीं होता। हो सकता है इनका zone ए जो है वो पुणे में चल रहा हो, जो zone बी है वो नागपुर में चल रहा हो, और जो zone सी है वो हो सकता है कि उस स्टेट में ही ना हो, वो हो सकता है कि राजस्थान के किसी बॉर्डर पे लगा हुआ हो या एमपी की किसी जगह पे हो, सपोज करें आप भोपाल में लगा हुआ हो, माइट बी पॉसिबल, कोई जरूरी नहीं है। तो वो दूर दूर होते हैं। दूर दूर होने का वजह क्या है? दूर दूर होने की वजह यह है कि बॉस अगर किसी वजह से यहां पे, जैसे कि अगर मैं मुंबई की बात करूं तो मुंबई एक कोस्टल एरिया है जहां पे कई बार समंदर का पानी भी आ जाता है, कई बार हाई राइज या हाई टाइड की वजह से बाढ़ भी आ जाती है ज्यादा बरसातों में। तो हो सकता है कि भाई पुणे में इतनी ज्यादा बारिश हो जाए, इतनी ज्यादा बारिश हो जाए कि पूरा डेटा सेंटर डाउन हो जाए या पावर कट हो जाए बहुत बड़ा, जो डेटा सेंटर बियर ना कर पाए, क्योंकि उनके पास पावर फेलियर के केसेस में जो बैकअप होता है वो कुछ टाइम के लिए होता है। ऐसा तो नहीं है ना कि आप अनलिमिटेड टाइम तक जनरेटर पर डिपेंडेंट रह सकते हैं या बैटरी बैकअप्स पे डिपेंडेंट रह सकते हैं। हो सकता है कि zone ए डाउन हो जाए। तो वो कहते हैं कि भाई अगर यहां पे बाढ़ आई है तो अगर आपका दूसरा zone दूर होगा तो फिर चांसेस है कि वहां बाढ़ नहीं आई होगी। अगर आपने तीनों zone आसपास ही बना दिए तो तीनों के तीनों ही बाढ़ में डूब जाएंगे। तो फायदा क्या हुआ? हाई अवेलेबिलिटी कैसे मिलेगी? हाई अवेलेबिलिटी तब मिलेगी जब एक zone पे होने वाला इंपैक्ट दूसरे zone पे ना पड़े या दूसरे zone पे होने वाला इंपैक्ट तीसरे zone पे ना पड़े। अगर किसी वजह से पुणे में सपोज करें कि अर्थक्वेक आ जाता है, कोई ऐसे झटके आ जाते हैं, तो दूसरा zone उससे बचा हुआ रहे क्योंकि वो इतना दूरी पे है कि वो इंपैक्ट वहां कम होगा। या पुणे में अगर बारिश हो गई है बहुत ज्यादा तो भोपाल पे उसका इंपैक्ट ना आए, या भोपाल में अगर कोई नेचुरल डिजास्टर या कैलामिटी आ गई है तो उसका इंपैक्ट नागपुर और पुणे पे ना आए। इस कॉन्सेप्ट की वजह से एक region के अंदर हम तीन zone लेके आए और ये फिक्स्ड है गूगल के अंदर कि गूगल के हर region में आपको तीन zone मिलेंगे। सिर्फ एक एक्सेप्शन है और वो है यूएस का आयोवा।
जहां पे 4 होते हैं। अब आप ये भी कह सकते हैं कि सर ये 4 क्यों है, तो मैं आपको बता दूं कि जब गूगल ने शुरुआत की थी अपने क्लाउड की तो सबसे पहला region आयोवा ही था और उस टाइम उन्हें लगा था कि हाई अवेलेबिलिटी के लिए हम 4 zone वाला कॉन्सेप्ट लेकर चलें। लेकिन जब फ्यूचर में उन्होंने एक्सपेंड करना शुरू किया तो उन्होंने रियलाइज किया कि 3 zone काफी है, 4 वाला कॉन्सेप्ट is not required. तो अभी तक फिर इन्होंने ये 4 zone क्यों रखे हुए हैं, क्योंकि इनका अगर कोई नई टेस्टिंग इन्हें करनी है, कोई बीटा वर्जन या किसी सर्विस का लेकर आते हैं तो उसकी टेस्टिंग के लिए ये चौथे zone का इस्तेमाल करते हैं। तो गाइज ये कुछ वो दिलचस्प बातें हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता था। अब यहां पर याद रखिएगा, जो हमारे पास गूगल में सर्विसेज हैं वो सारी सर्विसेज या तो जोनल होंगी या रीजनल होंगी या Multi-region भी हो सकती है। आप ऐसा नहीं कह सकते कि सर मैं एक वर्चुअल मशीन बना रहा हूं और क्या मेरी वर्चुअल मशीन Multi-region हो सकती है? नहीं हो सकती है, क्योंकि हर एक सर्विस डिफाइन है कि वो किसके अंदर आएगी। हाँ, आप Multi-region बनाने के लिए क्या कर सकते हो कि एक region, एक वीएम आपने बनाई अपनी टोरंटो के अंदर और आपने उसी की रेप्लिका बना दी, उसी का कॉपी या एक रेप्लिकेशन बना दिया आपने एशिया पैसिफिक के मुंबई में। तो दो सर्वर आपके चल रहे हैं, एक प्राइमरी सर्वर और एक उसका बैकअप सर्वर या सेकेंडरी सर्वर जो मुंबई में है। ये काम आप कर सकते हो, आप खुद से Multi-region सर्विस भी क्रिएट कर सकते हो। बट अगर आप जीसीपी से Multi-region सर्विस लेना चाहते हो, एक ऐसी सर्विस लेना चाहते हो जिसका अगर पूरे का पूरा region डाउन हो जाए, जैसे मैंने आपको मिसाल के तौर पर यह बताया कि भाई zone ए अगर किसी वजह से खराब होता है तो zone बी से बंदे को सर्विस मिलती रहेगी, zone बी पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। याद रखिएगा, जब भी कोई इंपैक्ट आता है, मिसाल के तौर पे एक zone खराब हुआ तो जो उस zone के अंदर सर्विसेज है सिर्फ उन पे फर्क पड़ेगा, उसका फर्क बी या सी पर नहीं पड़ेगा, यह बात याद रखिएगा। सिमिलरली अगर एक region पे फर्क आता है, जैसे एशबर्न region कुछ वजह से फॉर एग्जांपल कि वहां पे सर्विसेज अप नहीं है या सर्विसेज डाउन हो गई हैं, तो उसका इंपैक्ट कभी भी दूसरे region पर नहीं आएगा, टोरंटो पे नहीं आएगा या लंदन पे नहीं आएगा। जो इंपैक्ट होता है वो उस region के अंदर रहता है, बाकी सर्विसेज बाकी रीजन्स को वो अफेक्ट नहीं करता है क्योंकि they are isolated to each other. तो एक region का अफेक्ट दूसरे पे नहीं पड़ेगा, बाकी सर्विसेज एज यूजुअल चलती रहेंगी। ये एक अच्छी चीज है क्लाउड इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर। ऑल्दो ये आपस में इंटरकनेक्टेड है, बस इस तरीके से इंटरकनेक्टेड है कि एक अगर खराब होता है तो दूसरे पर असर नहीं पड़ता है, एक zone अगर खराब होता है तो दूसरे zone पे असर नहीं पड़ता है। फिर भी आप कहते हो कि सर हो सकता है खुदा ना खास्ता ऐसा हो जाए कि पूरे का पूरा लंदन region डाउन हो जाए, तो जब लंदन डाउन हो जाएगा तो उसके अंदर के तीनों जो zone है वो तो ऑफ कोर्स डाउन हो जाएंगे। जी हाँ, बिल्कुल आपकी बात सही है। तो ऐसे केस में हम क्या करेंगे, ऐसे केस में कुछ सर्विसेज हैं गूगल की जो Multi-region होती है, यानी अगर एक region डाउन भी होता है तो उसका रेप्लिका गूगल ने बैक एंड पे Multi-region में चला रखा होता है। अच्छा, यहां पे ना इसका कॉन्सेप्ट ये भी है कि अगर आपको रीजनल सर्विस लेते हो तो बैक एंड पे गूगल उसकी एक रेप्लिका या एक बैकअप अपने तरफ से उसका दूसरे zone में बना के रखता है। जोनल के केस में भी गूगल एक रेप्लिका आपको बना के देता है, बट सेम zone में। अब आप कहेंगे सर ये बात समझ नहीं आई, तो ये बात ये है कि मिसाल के तौर पर आप एक वर्चुअल मशीन चला रहे हो और आप एक zone के अंदर चला रहे हो, ठीक है, तो अगर ये zone खराब होता है तो आपकी वर्चुअल मशीन आपको नहीं मिलेगी, बिल्कुल सही बात है। लेकिन आप इस zone के अंदर भी ऐसा भी हो सकता है कि जिस हार्डवेयर पे वर्चुअल मशीन चल रही थी, यानी जो डेटा सेंटर है उस डेटा सेंटर में बहुत सारे फिजिकल सर्वर लगे हुए हैं। अब फॉर एग्जाम्पल वो फिजिकल सर्वर खराब हो गया जहां आपकी वीएम बनी हुई थी, ये भी तो हो सकता है। तो ये आपकी गलती तो नहीं है, ये तो गूगल की तरफ से है ना कि उनका फिजिकल सर्वर खराब हो गया। तो ऐसे केसेस में गूगल उस zone के अंदर आपकी मल्टीपल रेप्लिका बना के रखता है कि भाई अगर इस बंदे का ये यहाँ पे वीएम खराब हुआ तो ये वीएम आपको यहाँ बैकअप से चलती हुई मिल जाएगी, आपको पता भी नहीं चलेगा कि वो फिजिकल सर्वर खराब हो गया था और उसमें ऐसा कुछ हो गया था, because Google is having one beautiful service and that is known as live migration. Google live migration कर देता है गाइस। यहां पे मेंटेनेंस जो होती है गूगल की वो लाइव माइग्रेशन होती है, यानी अगर गूगल को अपने किसी फिजिकल डेटा सेंटर में कुछ भी अपग्रेड करना है, वो अपने हार्डवेयर्स को अपडेट कर रहा है, चेंज कर रहा है, कुछ भी कर रहा है, तो उसके पास एक तकनीक है कि वो आपकी वर्चुअल मशीन को चलते चलते उसे बंद भी नहीं करेगा और उसको माइग्रेट कर देगा दूसरे हार्डवेयर के ऊपर। And that service is known as live migration. ये गूगल कर सकता है, गूगल के पास ये सहूलियत अवेलेबल है। चलें जी, बहुत अच्छी बात है। तो गाइज ये एक ओवरऑल सिनेरियो है जो मैं आपको समझाना चाहता था कि zone क्या होता है, रीजन्स क्या होते हैं और मल्टी रीजन्स क्या होते हैं। अब मैं उन इंपॉर्टेंट गूगल के डॉक्यूमेंटेशन को स्टडी करने के बाद बहुत सारी ऐसी दिलचस्प चीजें मैं निकाल के लाया हूं जो आप कह सकते हैं एक निचोड़ है पूरी इस टॉपिक का। तो मैं उन्हें आपको वन बाय वन लिखवाऊंगा भी और समझाऊंगा भी, सो that अगर एग्जाम में कोई भी सवाल इनसे रिलेटेड आ जाए या कोई ऐसा टॉपिक आपको कभी इंटरव्यू में कोई ऐसा इससे रिलेटेड आ जाए तो आप हर एक सवाल का जवाब लॉजिकली दे पाए। तो इसके लिए अब हम आगे के टॉपिक्स को मैं आपको यहां पे वन बाय वन लिखवाता जाता हूं और समझाता जाता हूं। तो अब जरा देख लेते हैं भाई इनकी डेफिनेशंस क्या है या इनके अंदर क्या क्या दिलचस्प चीजें होती हैं। तो मैं आपको बता दूं कि regions are independent geographic areas that consist of zones। यानी region क्या होता है? Region is nothing but a ग्रुप ऑफ जोन्स या फिर कलेक्शन ऑफ जोन्स, आप ये कह सकते हो कलेक्शन ऑफ जोन्स। तो एक region के अंदर zone होते हैं और एक region में कितने zone होते हैं बताएं जरा जल्दी से, अभी जस्ट डिस्कस हुआ है। बिल्कुल सही आपने बताया, 3 होते हैं। एक ही एक्सेप्शन है आयोवा। दुनिया में टोटल कितने रीजन्स हैं ये आपसे पूछा जा सकता है। एट प्रेजेंट 29 region है पूरी दुनिया में, ठीक है। उसमें यूएस के अंदर, यूरोप के अंदर और एशिया पैसिफिक में जितने भी हैं वो लिस्ट आपको मिल जाएगी। अभी एट प्रेजेंट 29 है, 6 से 7 नए आने वाले हैं जिसमें दोहा में भी है और अलग अलग जगह पे है। तो वो हो सकता है कि आने वाले टाइम में ये नंबर बढ़ जाए, 29 से 30 हो जाए, 30 से 32 हो जाए, पर एट प्रेजेंट 29 है। आप ये एक्चुअल गूगल करके कभी भी देख सकते हो number of region in GCP, आपको पता चल जाएगा। एट प्रेजेंट 29 region अवेलेबल है। तो region क्या होते हैं भाई? ग्रुप कलेक्शन ऑफ जोन्स होते हैं। They affect pricing, reliability, networking and performance. Guys ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, ये आपको कोई नहीं बताएगा, मैं आपको समझाता हूं। अब आप ये कहेंगे कि सर फिर तो एक ये बड़ा अच्छा है कि हम जो सर्विस है वो रीजनल लें हमेशा, या हम किसी चीज को रीजनल बनाएं, क्योंकि भाई हमारा zone तो डाउन जा सकता है, है ना भाई। देखिए हर एक बात आप समझ लें, आपको अपना बजट भी देखना पड़ेगा। आईफोन का फोन अच्छा होता है, डजंट मीन कि हर कोई आईफोन अफोर्ड कर सकता है, ठीक है। ओप्पो और वीवो चलाने वाले बहुत लोग हैं, ठीक है, और जो वो भी नहीं चला सकते बेचारे, वो अपना कीपैड वाला फोन भी चलाते हैं। It depends कि आपका बजट क्या अलाउ करता है, पहली बात। अब चले, मैंने मान लिया मेरा बजट बहुत अच्छा है, मेरे पास सब कुछ है, मैं ले सकता हूं, तो क्या मैं हर सर्विस को रीजनल या मल्टी रीजनल बना के रखूं? बिल्कुल नहीं बॉस। zone का भी अपना एक फायदा है। कहते हैं ना, जहां पे तलवार से काम नहीं होता सुई से काम हो सकता है, वहां सुई से ही होगा, तलवार नहीं। इस शर्ट को सीलने के लिए सुई काम आएगी, तलवार नहीं आ सकती। बात को समझे, जो zone है, zone की अपनी एक इंपॉर्टेंस है, क्योंकि zone जो होता है आप समझे वो एक डेटा सेंटर होता है। मैंने जस्ट अभी आपको बताया, आप ऐसा समझे कि ये मुंबई region है, मुंबई region के अंदर ये zone है, ये एक zone है, ये एक zone है, ठीक है। अब zone को मैंने क्या कहा कि भाई ये डेटा सेंटर होता है, यही कहा ना मैंने आपसे। अब ये डेटा सेंटर कहाँ है, मैंने आपको ये भी समझाया कि ये पुणे में है, ये वाला नागपुर में है, हो सकता है, और हो सकता है ये वाला भोपाल में हो। अब जरा मुझे एक बात बताएं आप, मैं आप ही से पूछता हूं कि मैंने यहां पे एक बंदा खड़ा कर दिया और मैंने उस बंदे से कहा जाओ जरा नागपुर से जाके ना ये फलाना बंदे को चिट्ठी देके आओ, और दूसरी तरफ एक और बंदा यहाँ पे है, मैंने उससे कहा यार तुमने ये जो ये बी है और ये ए है ऐसा मान लो, तो मैंने बी से कहा यार तुम ए को चिट्ठी दे के आओ, और ए को कहा कि तुम सी को चिट्ठी दे के आओ। तो अब आप बताओ जल्दी काम कौन कर देगा? ऑफ कोर्स बी जल्दी काम कर देगा, क्योंकि बी और बी और ए जो है वो एक ही डेटा सेंटर के अंदर है। ये कुछ ऐसा है कि भाई आपने एक बंदे को चिट्ठी देके कहा कि जाओ ऊपर वाले फ्लोर पे देके आ जाओ, और दूसरे बंदे से कहा जाओ ये चिट्ठी जो है तुम दिल्ली से हैदराबाद देके आ जाओ। तो ऑफकोर्स जिसको ऊपर जाना है वो तो 2 सेकंड में जाके दे आएगा। कहानी समझ आ रही है? कहानी ये है भाई कि अगर आप अपनी चीजों को एक ही zone में बनाएंगे तो it works faster, आपकी प्रोसेस फास्ट हो जाएगी, परफॉर्मेंस बेटर हो जाएगी, और दूसरी बात खर्चा कम लगेगा। भाई यहां से नागपुर जाने का खर्चा भी आएगा ना, एक्सपेंस भी आएगा ना। तो फॉर एग्जाम्पल टेक्निकल बात करें तो यहां से यहां अगर कोई डेटा ट्रांसफर कर रहे हो तो ऑफकोर्स आपको बैंडविड्थ कंज्यूम होगी, आप वहां पर डेटा ट्रांसफर करोगे आपका खर्चा आएगा। बट दूसरी तरफ इंटरनल जो होगा वो लोकल एरिया नेटवर्क बना हुआ होगा डेटा सेंटर के अंदर, और यहां पे मेरा कोई खर्चा नहीं आएगा और ये फटाफट देकर भी आ जाएगा। वो ऊपर तक जाना था उसको जस्ट सीढ़ियों से चढ़ के। तो गाइज आप इसको समझें कि ऐसा नहीं है कि हर सर्विस रीजनल होगी तो बड़ा अच्छा है, हर सर्विस Multi-region होगी तो बड़ा अच्छा है, फिर गूगल ने क्यों नहीं सबको Multi-region बना दिया, क्यों नहीं हर सर्विस को रीजनल बना दिया, ऐसा नहीं है। डिपेंड्स ऑन the priority कि किसी सर्विस के लिए क्या ज्यादा इंपॉर्टेंट है उसके बेसिस पर, <coughs> या आपका बजट क्या है उसके बेसिस पर आप चीजों को zone में या region में बनाएंगे। ऐसा नहीं है कि एज अ गुड डिजाइनर, क्योंकि कॉस्ट एफिशिएंट होना है, as a architect, as a cloud architect, वही एक अच्छा आर्किटेक्ट है जो कम बजट में डिजाइन करके दे दे सॉल्यूशन को। एज अ गुड डिजाइनर आपको रिलायबिलिटी पे भी फोकस करना है, हाई अवेलेबिलिटी पे भी फोकस करना है, बस साथ के साथ कॉस्ट को भी देखना है। तो जो इंपॉर्टेंट सर्विसेज हैं या कोई ऐसे सर्वर हैं जो डाउन नहीं होने चाहिए, डेटाबेस सर्वर है, बिलिंग सर्वर है, उनको आप रीजनल कर सकते हो, उनके बैकअप बना सकते हो। पर यह नहीं कि हर सर्वर का बैकअप बनाओगे, बेवजह आपकी कॉस्ट बढ़ती चली जाएगी, आपका पूरा डिजाइन जो है महंगा हो जाएगा, ऐसा नहीं आपने करना। तो it depends. तो हमेशा याद रखिएगा zone में बनाने पर सर्विस फास्ट आपको मिलेगी, और उसमें एक टेक्निकल टर्म होती है लेटेंसी, जो यहां पे आपको बहुत कम मिलेगी, कम इन the sense अच्छी मिलेगी। लेटेंसी का मतलब क्या होता है, मैं अक्सर अपनी लाइव क्लासेस में बताता हूं कि आपने किसी को इजहार किया मोहब्बत का, है ना, आपने किसी से कहा I love you, अब आपने तो I love you कह दिया, आपने खत लिखकर भेजा उसको, पर उसका जवाब जो है वो 4 दिन बाद आया। अब दूसरी तरफ आपने एक और लड़की से फिर आपने उससे कहा I love you, है ना, आप बड़े दिल फेंक आशिक हैं, आपने फिर किसी से कहा I love you, और वहां से 2 मिनट बाद एक और लड़की आई, वो चिट्ठी लेके उस पर रिप्लाई लिखा था लव you to. तो लेटेंसी कहां बेटर है, दूसरे वाले में 2 मिनट के अंदर जवाब आ गया। This is called latency. आपको जितना आपके मैसेज को जाने में और आने में टाइम लगता है, आपको उसका रिस्पॉन्स जितनी देर में आता है, that is known as latency. तो लेटेंसी कहां बेहतर होगी। ऑफ कोर्स अगर एक ही बिल्डिंग के अंदर दोनों लोग हैं तो जब काम जल्दी हो जाएगा, बातें जल्दी हो जाएंगी, है ना। तो that is called as latency. Latency बेहतर होना बहुत जरूरी है किसी भी नेटवर्क के अंदर और क्लाउड में तो बहुत ही ज्यादा। और यहां पर लेटेंसी इंप्रूव होती है जब आप zone के अंदर काम करते हैं। region में zone से थोड़ी ज्यादा आपको लेटेंसी फेस करनी पड़ेगी और multi region में और ज्यादा। पर उनके अपने फायदे भी हैं कि भाई अगर zone डाउन, अगर region डाउन हो गया तो फिर दूसरे region से सर्विस मिल जाएगी। तो देखिए प्रॉज एंड कॉन्स दोनों जगह है, फायदा भी है किसी चीज का, नुकसान भी है। तो अगर आप फास्ट सर्विस चाहते हैं, कम बजट में चाहते हैं, तो ऑलवेज कीप your devices और services inside a single zone, ये आपने याद रखना है, ठीक है। I hope ये बात समझ आ गई होगी। चलिए अच्छी बात है। Zone, a zone is a deployment area for Google Cloud resources. तो देखिए region के अंदर zone होते हैं, मैंने आपको बताया कि ये एक region है मेरा मुंबई, और मुंबई के अंदर मेरे 3 zone बने हुए हैं, है ना। तो a zone is a deployment area for Google Cloud resources within a region, ठीक है, एक region के अंदर होता है। Zone should be consider a single failure domain. याद रखिएगा सिंगल फेलियर डोमेन का मतलब क्या है, जो मैंने समझाया था, अगर पुणे में बाढ़ आएगी तो ऐसा नहीं है भोपाल वाला भी डाउन हो जाएगा। सिंगल फेलियर डोमेन है, अगर पुणे में कोई चीज खराब होती है तो पुणे के ही लोगों को अफेक्ट होगा, भोपाल की सर्विसेज पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। सिंगल फेलियर डोमेन है तो zone, उस zone में अगर कोई मसला है तो उस zone तक रहेगा, वो दूसरे को अफेक्ट नहीं करेगा। That is known as single failure domain within a region. To deploy fault tolerant application, लेकिन फिर भी अगर आप चाहते हैं फॉल्ट टॉलरेंट एप्लीकेशन की, बॉस मैं ये नहीं चाहता कि ये zone तुम्हारा खराब हो गया तो मेरी सर्विस डाउन हो जाए, मैं ये मतलब बर्दाश्त नहीं कर सकता क्योंकि मेरी बड़ी महंगी सर्विस है, मेरे हर मिनट के अंदर हजारों ट्रांजेक्शन होते हैं, मैं Google Pay या पेटीएम जैसी सर्विस की बात कर रहा हूं। तो ऐसे में फिर आप क्या कर सकते हैं, to deploy fault tolerant application with high availability, अगर आप ऐसा चाहते हैं, and help protect against unexpected failures, आप नहीं चाहते कि अनएक्सपेक्टेड फेलियर हो जाए और मेरी सर्विस डाउन हो जाए, deploy your application across multiple zones in a region. वो कहते हैं अपनी एप्लीकेशन को मल्टीपल रीजन्स में डिप्लॉय करें। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि बॉस सारे सर्वर को एक zone या एक region के अंदर मत बनाओ। अगर आपके 4 सर्वर आपकी कंपनी ने बनाने हैं, क्योंकि ऑफकोर्स कोई जब बड़ी कंपनियां होती हैं उनका एक सर्वर नहीं होता, मल्टीपल सर्वर होते हैं, तो वो कहते हैं इन्हें अलग अलग बनाओ। आपको याद है जब हम छोटे थे, मुझे याद है ऐसा होता था जब स्कूल में हम लोग खेला करते थे, मुझे याद है, तो छुपन छुपाई भी अगर हम खेलते थे, हाइड एंड सीक जिसे आप लोग कहते हैं, तो हम लोग क्या करते थे, अलग अलग सारे दोस्त एक जगह नहीं छिपते थे, क्योंकि एक जगह छिपेंगे तो वो सबको इकट्ठा पकड़ लेगा। हम क्या करते थे, हम अलग अलग जाके छिपते थे। तो इससे क्या होता था, एक को पकड़ भी लिया तो दूसरा सेफ है, वो छिपा हुआ है, है ना, ऐसा कुछ करते थे। तो multi region में भी यही फायदा है कि अगर आपने 4 सर्वर अलग अलग region में लगाए हैं और एक सर्वर पे आप जैसे कि यूक्रेन के अंदर लड़ाई चल रही है, अब यूक्रेन में मैंने डेटा सेंटर बनाया हुआ होता और मेरी सारी सर्विसेज ही यूक्रेन में चल रही होती तो मैंने तो बर्बाद हो जाना था। तो ऐसे केसेस में आप क्या कर सकते हैं, एक सर्वर अगर यूक्रेन में बनाया, आपके 4 सर्वर आपने बनाने हैं, एक यूक्रेन में बनाया, एक मुंबई में बनाया, एक आपने टोरंटो में बनाया, एक आपने लंदन में बनाया। लेकिन फिर एक सवाल आता है कि सर अगर ऐसा कर देंगे तो वो तो हमें जो मोहब्बत का जो हमारा इजहार का जो जवाब था वो तो बड़ा मतलब हमें बड़ी देर से आएगा, क्योंकि अगर आप सारे सर्वर, तो एग्जैक्टली आपकी बात बिल्कुल सही है कि अगर मैं सर्वर को अलग अलग लगाऊंगा तो मेरी लेटेंसी पे फर्क आएगा। पर अब चॉइस आपकी है कि आपकी प्रायोरिटी लेटेंसी है या फिर फॉल्ट टॉलरेंट सिस्टम बनाने की है, it depends, ठीक है। और यहां पर भी लेटेंसी गाइस इतनी ज्यादा नहीं होती कि आप ये कहें कि कोई मसला है। अच्छा दूसरी बात, कभी भी जैसे कि आप अमेजन की बात करें, amazon.com की बात करें, मैं अमेजन की या चले गूगल की बात कर लेते हैं, जब गूगल का क्लाउड पढ़ा रहा हूं तो google.com मैंने सपोज करें किया, तो अब जब आप google.com Hindustan में खोलेंगे तो गूगल आपको जो रिजल्ट्स दिखाएगा, आपने कहा best YouTube channel for GCP, तो आप जब ये इंडिया में सर्च करेंगे तो हो सकता है इसके रिजल्ट में आए भाई technical guftgu, ठीक है, चले मान लेते हैं, ठीक है, ऐसा मान लेते हैं, वैसे ऐसा है होगा नहीं, चले बड़े बड़े यूट्यूबर बैठे हैं। Best YouTube channel for GCP, तो हिंदुस्तान में सर्च किया तो technical guftgu आया। पर भाई हम तो हिंदी में पढ़ाते हैं, हम तो उर्दू में पढ़ाते हैं। अब ये अगर कोई बंदा सेम चीज सर्च करेगा, सपोज करें फ्रांस में, तो क्या उसको जवाब में technical guftgu आना चाहिए? वो तो बोलेगा क्या फालतू की बात है, मुझे तो इसकी आवाज ही समझ नहीं आ रही है, बंदा बोल क्या रहा है। तो क्या रिजल्ट वहां पे ये आना चाहिए? नहीं, वहां पे रिजल्ट क्या आएगा? फ्रांस में जो भी उनकी लैंग्वेज में जो भी यूट्यूब पे चैनल होगा फ्रेंच के अंदर, वो आएगा रिजल्ट में। यानी गूगल ये कैसे कर पा रहा है, on the basis of what? क्योंकि गूगल के अलग अलग सर्वर लगे हुए हैं, इंडिया का सर्वर अलग है, फ्रांस का अलग है, जर्मनी का अलग है, अमेरिका का अलग है, जिसके बेस पर ट्रैफिक जाता है। अगर रिक्वेस्ट इंडिया से जा रही है तो इंडिया वाले सर्वर के पास जाएगी, रिक्वेस्ट अमेरिका से आ रही है तो अमेरिका वाले सर्वर पे जाएगी और रिजल्ट उसके अकॉर्डिंग मिलेंगे, अमेरिका का सर्वर उसको रिजल्ट देगा। तो गाइस ये एक पूरा नेटवर्क है, जब क्लाउड पढ़ेंगे ना तो ये चीजें धीरे धीरे क्लियर होंगी। इसीलिए आप जब इंडिया में फेसबुक खोलते हैं तो हिंदी में भी लिखा आता है, है ना। अमेरिका में खोलोगे तो फेसबुक का जो होम पेज होता है वहां पे हिंदी में कुछ लिखा हुआ नहीं आएगा क्योंकि वो अमेरिका है। तो वो रिक्वेस्ट कहां जा रही है? फेसबुक के अमेरिका वाले सर्वर पे जा रही है। अब अमेरिका के बंदे को रिस्पॉन्स अमेरिका से जल्दी आएगा या मुंबई के सर्वर से जल्दी आएगा? अमेरिका से जल्दी आएगा। तो क्या किया जाता है, डिजाइन ऐसे किया जाता है कि मल्टीपल region में सर्विस भी हो और फास्ट भी हो। उसके लिए आप क्या करोगे, अमेरिका की सर्विस अमेरिका वाले सर्वर पे जाए, इंडिया से कोई बंदा रिक्वेस्ट कर रहा है तो इंडिया के सर्वर पे जाए, यूरोप में कोई रिक्वेस्ट कर रहा है तो यूरोप के सर्वर पे जाए। इससे लेटेंसी भी इंप्रूव हो गई और आपका multi region एनवायरनमेंट भी डेवलप हो गया। I hope आपको अब चीजें समझ आ रही होंगी। और जो भी नॉन टेक्निकल है, स्टूडेंट है, बीटेक में पढ़ रहे हैं, कोई मसला नहीं है, ये कोई रॉकेट साइंस नहीं है जीसीपी को पढ़ना। जीसीपी का मास्टर बना दूंगा आपको। आपने बस ये वीडियो एंड तक देखनी है, जब तक भी मेरी पूरी सीरीज पूरी नहीं होती है आप इसको देखिएगा, इसके अलावा कहीं जाने की जरूरत नहीं है। No need to worry. एक एक बात आपको ना मैं इस तरीके से समझाऊंगा कि आप हेडफोन लगा के बस सुनते रहें। आप ट्रेन में जा रहे हैं, बस में जा रहे हैं, जब भी ट्रैवल कर रहे हैं, इन लेक्चर्स को बार बार देखें, ठीक है। बहुत सारी चीजें आगे चल के क्लियर होंगी। क्यों? क्योंकि अभी मैंने आपको लैब में नहीं दिखाया कि रीजन्स कैसे दिखते हैं, zone कैसे दिखते हैं, multi region कैसे दिखते हैं। मैंने अभी लैब पे नहीं गया। जब लैब पे जाऊंगा तब उसके बाद मैं आपको एक सलाह और दूंगा कि मेरे लेक्चर्स को देखने के बाद, पूरी सीरीज जब ये पूरी हो जाए, एक बार पूरी देखने के बाद दोबारा से इसको लेक्चर 1 से देखिएगा, ये आपको वो बातें और डबल तरीके से समझ आएंगी। फॉर एग्जाम्पल मेरा आज ही लेक्चर देख लिया, लेक्चर नंबर 4, टाइम मिले तो लेक्चर 1 से दोबारा स्टार्ट कर दो। आप मेरी सीरीज को, किसी भी सीरीज को 2 से 3 बार देखो, मैं गारंटी दे रहा हूं हर बार आपको कुछ नया सीखने को मिलेगा। एक बार में आप सारी बातें नहीं कैच कर पाओगे, ये भी मुझे पता है, इतना तजुर्बा तो मुझे भी है। तो चले ठीक है। अच्छा जी, तो मेरे पास zone कितने हैं? अब ये भी सवाल आता है मेरे पास zone कितने हैं। 88 zone है। कैसे आया भाई? region कितने हैं मेरे पास? 29 है। 29 region है और हर region में कितने zone होते हैं? बिल्कुल सही आप बता रहे हैं, अगर आप बता पाए, और नहीं बता पाए तो आपका ध्यान नहीं है, आप ना पढ़ें या फिर दोबारा वीडियो लगा लें। मैं सही बता रहा हूं आपको एज अ ट्रेनर। 29 गुणा 3 आप करेंगे तो ये आएगा गाइस 87, यानी हर एक region में 3 zone है और 29 region है, तो zone कितने हो गए? मल्टीप्लाई 3 कर दो, 87। और आयोवा के अंदर एक एक्स्ट्रा zone होता है, याद है आपको मैंने बताया था, वही एक एक्सेप्शन है, उसको और ऐड कर दो तो कितने हो गए? 88। और ये देखो 88 जोन्स है। तो यहां पे कोई साइंस नहीं है, हर चीज कनेक्टेड है। एक region में 3 zone होते हैं, 29 region है तो मल्टीप्लाई बाय 3 कर दो। आयोवा एक एक्सेप्शन है जहां पे एक से ज्यादा है, यानी कि 4 zone है, तो उसको एक एक्स्ट्रा को ऐड कर दो, 88 zone है, ठीक है। इसके अलावा हमारे पास पॉइंट ऑफ प्रेजेंस भी है, एज लोकेशंस, उसकी हम बाद में बात करेंगे, अभी मैं बात नहीं कर रहा, ठीक है, वो हम बाद में देखेंगे। अच्छा, मल्टी रीजनल मैंने आपको समझा दिया कि जब आप नहीं चाहते कि मेरा एक region अगर कभी डाउन हो जाए तो मेरी सर्विस डाउन हो, तो गूगल ने कुछ स्पेशल सर्विसेज, कुछ ऐसी सर्विसेज जो multi region को सपोर्ट करती हैं। गूगल की सारी सर्विस multi region को सपोर्ट नहीं करती, ठीक है। तो बाय डिफॉल्ट गूगल की जो सर्विसेज हैं जो multi region को सपोर्ट करती हैं वो कौन सी है? बिग क्वेरी है, बिग टेबल है। स्टोरेज की जनरली सभी सर्विसेज, क्लाउड स्टोरेज हो, चाहे स्पैनर हो, चाहे डेटा स्टोर हो, चाहे फायर स्टोर हो, या फिर आर्टिफैक्ट रजिस्ट्री हो, ये सारी सर्विसेज गूगल की मल्टी रीजनल सर्विसेज हैं जो multi region को सपोर्ट करती हैं। और ऐसा नहीं है कि हर region में multi region कितने हैं मेरे पास? 3 है, यूएस है, यूरोप है और एशिया पैसिफिक है। इन तीनों को मल्टी region कहते हैं। तो Google is a multi region cloud guys, हमेशा याद रखिएगा, Google is a multi region cloud. US, Europe, Asia Pacific, तीन region, तीन इनके बड़े region है, मल्टी region इसको बोलते हैं। फिर यूएस के अंदर बहुत सारे region है जो मैं आपको बताया, यूरोप के अंदर बहुत सारे region है, एशिया पैसिफिक में बहुत सारे रीजन्स हैं, और उन टोटल region के नंबर कितने हैं? 29, टोटल 29 हैं। यानी यूएस, यूरोप, एशिया पैसिफिक के अगर सारे रीजन्स की नंबरिंग करें, काउंट करें तो 29 आता है। ठीक है, ये बात आपको समझ आ गई। ये मैंने क्यों लिखा है? ये इसलिए लिखा है कि अगर इंटरव्यू में कोई आपसे पूछ ले कोई मल्टी रीजनल रिसोर्सेज बताइए जहां जो मल्टी रीजनल सर्विसेज को सपोर्ट करती है, ऐसी सर्विसेज के नाम बताइए, तो याद रखिएगा क्लाउड स्टोरेज आप याद रख सकते हो, बिग टेबल या बिग क्वेरी याद रख सकते हो, तो आप इंटरव्यू में बता सकते हो। ठीक है, कोई आपसे पूछ ले कोई जोनल सर्विस का नाम बताएं, तो याद रखिएगा जो वर्चुअल मशीन बनाते हो आप वो हमेशा जोनल होती है। हाँ, आप उसकी बैकअप या आप एक सिनेरियो क्रिएट कर सकते हो कि एक मशीन zone ए में है, दूसरी मशीन zone बी में है, तीसरी zone सी में है, वो एनवायरनमेंट आप क्रिएट कर सकते हो, that is a different thing. पर एक मशीन बनती किस region में है? एक मशीन हमेशा, ये जो वर्चुअल मशीन होती है ये हमेशा किसी region के zone में बनती है, ये बात याद रखिएगा। ठीक है, ये जोनल सर्विस होती है। ये अभी क्लाउड में धीरे धीरे आपको क्लियर हो जाएगा कि virtual machine is a zonal service. Regional service क्या होती है? जो पूरे region से एक्सेस की जा सके, वो zone से बाहर की एक चीज होती है। यानी एक सर्विस ऐसी है जो सिर्फ zone के अंदर अंदर एक्सेस की जा सकती है, zone नहीं एक्सेस कहीं से भी की जा सकती है। I mean to से कि इस zone का हिस्सा है, इस zone की ही जो चीजें हैं वो कवर कर पा रही है। फिर एक होती है रीजनल सर्विस। रीजनल सर्विस का मतलब है कि वो इस zone का भी हिस्सा है, इस zone का भी हिस्सा है, इस zone का भी हिस्सा है। कुछ ऐसा समझे कि वो रीजनल सर्विस है, वो पूरे region में फैली हुई है, पूरे region के सिनेरियो को कवर करती है। ठीक है, वो धीरे धीरे आपको अभी समझ आएगा, नो नीड टू वरी। तो रीजनल सर्विस कौन सी होती है, रिसोर्स कौन सा है? App engine. और याद रखिएगा ये ऐप इंजन ही गूगल की पहली सर्विस थी जो वो 2008 में लेकर आ गया था। जीसीपी को हम नया क्लाउड कहते हैं कि जीसीपी नया है in comparison to AWS and Azure. उसकी वजह यह है कि उसने ऐप इंजन 2008 में लॉन्च कर दिया था जो कि बहुत बेहतर सर्विस थी, बट क्योंकि वो प्रॉपर क्लाउड लेकर नहीं आया था, उनको उस टाइम ये लगा कि यार ऐप इंजन बेहतर है, ये प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहा है, और उन्होंने बाकी सर्विसेज, वर्चुअल मशीन, स्टोरेज, इन सब पे फोकस नहीं किया। इसीलिए मार्केट का शेयर जो है वो AWS और उनके पास चला गया। बाद में फिर धीरे धीरे इन्होंने अपनी सर्विसेज को बढ़ाना शुरू किया। गूगल की एक और अच्छी बात आपको बता दूं कि गूगल का बैकएंड खुद का जो है, खुद का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है गूगल के लिए, चाहे फिर वो जीमेल हो, चाहे गूगल ड्राइव हो, चाहे जी सूट हो, चाहे वर्क स्पेस हो, चाहे गूगल डॉक्यूमेंट्स हो, गूगल ड्राइव, कुछ भी हो गूगल का जो आप इंटरनेट पे यूज करते हैं, या गूगल सर्च इंजन आप यूज करते हैं, उन सब के लिए भी गूगल उसी इंफ्रास्ट्रक्चर का इस्तेमाल करता है जो इंफ्रास्ट्रक्चर वो आपको इस्तेमाल करने के लिए देता है। यानी कि Google cloud पे गूगल खुद के लिए कोई अलग से उसने डेटा सेंटर नहीं बना रखा है अपनी सर्विस देने के लिए।
वही डेटा सेंटर जिससे वो आपको सर्विस दे रहा है उसी डेटा सेंटर से ही गूगल की भी एक्चुअल सर्विसेज चल रही हैं। तो यानी कि गूगल आपको एग्जैक्ट वो एनवायरनमेंट, वो सारी चीजें देता है। गूगल आपसे कुछ छुपाता नहीं है, या ऐसा नहीं है कि अपनी सर्विसेज के लिए अलग से डेटा सेंटर बना रखे हो, बाकी क्लाइंट्स के लिए अलग से बना रखे हो। नो, गूगल का खुद का इंफ्रास्ट्रक्चर, खुद की सर्विसेज भी इसी इंफ्रास्ट्रक्चर पे डिपेंडेंट है, इसी से चलती हैं। ये भी एक दिलचस्प बात है जो मैं आपको बताना चाहता था। चलिए अब यहां पे क्या लिखा है, if a single region fails only customer solely in that region are impacted. अगर कोई region खराब होगा तो सिर्फ उस region के कस्टमर पे फर्क पड़ेगा, बाकी किसी पे फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन ये बात याद रखिएगा, अगर कोई region खराब होता है तो उस region पे इंपैक्ट पड़ेगा, बट अगर वो सर्विस मल्टी रीजनल सर्विस है या रिसोर्स है, क्लाउड स्टोरेज है, बिग क्वेरी है, तो उस पर कोई इंपैक्ट नहीं पड़ेगा। मल्टी region प्रोडक्ट्स या सर्विसेज पे कोई फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि गूगल ने उनके लिए पहले से एक बैकअप प्लान तैयार कर रखा है कि भैया अगर क्लाउड स्टोरेज किसी region में खराब हो गई है तो उसका एक बैकअप मेरे पास है, मेरे कस्टमर इससे अफेक्टेड नहीं होंगे। ऑल्दो ऑफ कोर्स फिर गूगल उसके लिए चार्जेस भी लेगा बैक एंड पे, वो उसके बिलिंग इस तरीके से होती है। बट एज you know कि हम क्लाउड के अंदर जितनी भी सर्विसेज इस्तेमाल करते हैं वो पे एज you go होती है, आप जितनी देर इस्तेमाल करेंगे आपको उतना ही चार्ज देना पड़ेगा। बट ऑफ कोर्स आप ये कह सकते हैं कि जोनल सर्विस सस्ती होती है in comparison to regional, regional सस्ती होती है in comparison to multi regional. क्यों? क्योंकि भाई वहां पे आपको बैकअप भी तो मिल रहा है, वहां पे आपको बहुत सारी ऐसी चीजें भी तो मिल रही है कि पूरा region डाउन हो जाए तब भी सर्विस मिलती रहेगी, तो कहीं ना कहीं वो ज्यादा एफर्ट लगाएगा उस काम के लिए गूगल, तो थोड़ा सा बिल में फर्क आएगा, हल्का सा, माइनर सा। The fully qualified name for a zone is made up of region and zone. एक बात और आपको बड़ी दिलचस्प बता रहा हूं, आगे तक काम आएगी, याद रखिएगा। जब हम CLI पे काम करेंगे या किसी पर भी काम करेंगे, region जो होता है वो हमेशा नंबर से एंड होगा, 1 2 3, region हमेशा नंबर से एंड होगा, और जो zone होगा वो हमेशा अल्फाबेट से एंड होगा, ABC। अगर किसी भी नाम के आगे एंड में ABC लिखा है तो समझ जाना है ये zone की बात हो रही है, और अगर किसी भी नाम के एंड में 1 2 3 लिखा है तो समझ जाना है ये region की बात हो रही है। बहुत बड़ी बात आपको बता रहा हूं, याद रखिएगा। इसीलिए अगर कोई region मैं लेता हूं तो region इस तरीके से होता है, यूएस सेंट्रल 1, यानी एंड किससे हो रहा है, 1 से हो रहा है, तो क्या समझ जाना है कि ये region है। उस region के अंदर कोई zone होगा तो वो कैसे लिखा जाएगा, region and zone. Zone क्या होते हैं, ABC। तो region क्या था, यूएस सेंट्रल 1, उसके आगे हाइफन लगा के ए लगा दोगे तो अब ये zone बन जाएगा, यानी यूएस सेंट्रल 1 के अंदर ए zone में मैंने मशीन बनाई है। अगर यहां पे बी कर दोगे तो मैंने बी zone के अंदर ये मशीन बनाई है, तो कोई भी मशीन अगर आप बना रहे हो। अगर मैं यहां पे सी कर दूंगा तो सी zone के अंदर मैंने ये मशीन बनाई है। ऑलवेज रिमेंबर, एंड में अगर ABC लगा है तो वो zone होता है, 1 2 3 समथिंग लिखा है तो वो region होता है, ठीक है।
तो zone लिखने का तरीका क्या है, पहले region लिखो, डैश लगा के ABC जो भी zone है वो लिख दो आप उसको, क्योंकि CLI में ये सारी चीजें काम आएंगी जब हम कमांड लाइन पे काम करेंगे। तो ये एक बेसिक सा कॉन्सेप्ट आपको पता होना चाहिए। अब एक छोटी सी बात रह गई है, वो डिस्कस करते हैं और इस लेक्चर को फिनिश करते हैं। अब मैंने यहां पे दो पॉइंट मेंशन कर दिए कि भाई when selecting zone yourself, आप जब खुद से zone सेलेक्ट करो तो क्या चीजें आपने दिमाग में रखनी है। पहला, आपने कॉस्ट को दिमाग में रखना है। क्यों? क्योंकि मैंने आपको बताया कि भाई एक बिल्डिंग के अंदर एक बंदे को दूसरे बंदे तक मिलना आसान है, पर वो बंदे ने अगर मुंबई से नागपुर जाना है तो it will take time, right. तो आपको ये देखना पड़ेगा कि आपने सर्विस को विद इन अ region बनाना है या अक्रॉस the region बनाना है। ये आप पहले डिसाइड करोगे कि आपकी रिक्वायरमेंट क्या है। क्यों? क्योंकि विद इन अ region हो सकता है वो चीज सस्ती पड़े और अक्रॉस the region वो महंगी पड़े। यानी आपने एक सर्विस, एक सर्वर यूएस में बनाया, एक आप यूरोप में बना रहे हो, तो उनके बीच में चार्जेस कम्युनिकेशन में ऑफकोर्स चार्जेस ज्यादा लगेंगे क्योंकि चीज दूर तक जानी है, ठीक है। Design important system with redundancy across multiple zone और रीजंस। आप ये भी ध्यान रखिए कि रिडंडेंसी का मतलब होता है बैकअप या replication, right. At some point in time your instances might experience on an unexpected failure. हो सकता है कभी किसी टाइम पे आपका जो इंस्टेंस यानी कि सर्वर जो है वो डाउन हो जाए। तो ये कहते हैं ऐसी चीजों से बचने के लिए आप क्या कर सकते हैं, आप उसके बैकअप यानी कि डुप्लीकेट्स जिसे रिडंडेंसी कहा जाता है, आप उन्हें मल्टीपल zone या region में बनाकर रख सकते हैं। तो ये टेक्निकली पढ़ने में मुश्किल लगता है, बट जब इसको हम अपनी भाषा में समझते हैं तो चीजें आसान हो जाती हैं। मैं आपको समझाता हूं। ये देखो, ये मेरा है multi region cloud. मैं दो region यहां पे ले रहा हूं, एक ले रहा हूं यूएस, एक ले रहा हूं यूरोप। यूरोप के अंदर, यूएस के अंदर भी मेरे पास मल्टीपल रीजन्स है, तो मैं यहां पे मल्टीपल रीजन्स बना रहा हूं। एग्जाम्पल के लिए अभी 3-4 region मैं बना रहा हूं। सपोज करें ये region है आयोवा। इस आयोवा region के अंदर भी मेरे पास क्या है, यहां पे 4 zone अवेलेबल है। आयोवा में मेरे पास 4 zone अवेलेबल है। टोरंटो में मेरे पास 3 zone अवेलेबल है, और बाकी जितने भी हैं, चाहे एशबर्न है या जो भी है, वहां पर भी क्या है, 3 zone अवेलेबल है। तो guys this is my multi region, this is my region, ठीक है, ये मेरा region है। इस region के अंदर मेरे zone है, these are my zones, ये सारे मेरे जोन्स हैं, zone A B C, A B C, ये मेरे zone है। तो ऑलवेज रिमेंबर, एक बड़ा region है यूएस, यूएस के अंदर मल्टीपल रीजन्स हैं, आयोवा, टोरंटो, अलग अलग शहरों में या कंट्रीज में आप इसे कह सकते हो, अलग अलग कंट्रीज में है, ठीक है। तो इन्होंने अपने region का नाम यूएस दिया है। इन्होंने इस यूएस के अंदर फिर कनाडा भी इंक्लूड है, नॉर्थ अमेरिका भी इंक्लूड है, साउथ अमेरिका भी इंक्लूड है, ठीक है। यूएस ना कह के मेरे ख्याल से इन्होंने अमेरिका कहा है, ठीक है, देख लेना वो।
Not sure America का है या यूएस का है। तो अब इसके अंदर मल्टीपल region है और उन region के अंदर जोन्स होते हैं। तो अब ये आपने डिसाइड करना है कि मैं अपनी सर्विस कैसी बनाना चाहता हूं। मैं ये भी बना सकता हूं, एक मिनट में दूसरा मार्कर लेता हूं। मैं ये भी बना सकता हूं कि भाई मैंने एक सर्वर बनाया यहां पे और दूसरा सर्वर बनाया मैंने यहां पे। इसमें मुझे फायदा क्या है, दोनों के दोनों एक ही region के अंदर है, तो मैं इजीली कम्युनिकेट कर पाऊंगा, जल्दी कम्युनिकेट कर पाऊंगा और मेरे पैसे भी कम लगेंगे। लेकिन आप कहते हो नहीं जी मैं एक सर्वर बनाऊंगा आयोवा में और एक मैं बनाऊंगा टोरंटो में, तो दोनों region अलग हैं, तो यहां आपका थोड़ा खर्चा बढ़ जाएगा क्योंकि अब इस बंदे को यहां तक जाना है, दूसरे के घर तक जाना है। अब आप कहते हो नहीं जी मैं टोरंटो में भी नहीं, मैं एक बनाऊंगा अमेरिका में और एक बनाऊंगा यूरोप के किसी region में, यानी कि लंदन में। तो भाई आप ऐसा भी कर सकते हो कि एक सर्वर यहां बनाओ, एक यहां बनाओ, and that is multi region. तो आप अपने सर्वर को जैसे चाहें, आप अपने एनवायरनमेंट को जैसा चाहें वैसा बना सकते हैं। आप उसे जोनल बना सकते हैं, आप उसे रीजनल बना सकते हैं, आप उसे Multi-region बना सकते हैं। It depends on your requirement, ठीक है। तो गाइज जब भी आप कभी कोई सिलेक्शन करेंगे कि कोई सर्विस बनाएंगे तो आपको इन दो पॉइंट्स का ध्यान रखना है कि भाई खर्चा मेरा क्या होगा वो भी ध्यान में रखना है, और रिक्वायरमेंट क्या है, क्या मुझे रिडंडेंसी मिल रही है इस सिनेरियो को बनाने से या नहीं मिल रही है। इसका देखिए एक बेस्ट एग्जांपल ये हो सकता है, कोई आपसे कहे कि भाई आपने 4 सर्वर बनाने हैं, ठीक है, आपने 4 वेब सर्वर बनाने हैं। अब आपके पास क्या चॉइस है? आपके पास एक चॉइस है कि आप सारे के सारे वेब सर्वर एक ही zone में बना दो। आपके पास यहाँ 3 zone है, पर आपने सारे सर्वर ए zone में बना दिए। But this is not a best practice, ये गलत है। तरीका बेहतर क्या होगा कि आप एक सर्वर ए में बनाएं, एक बी में बनाएं, एक सी में बनाएं, चौथा मर्जी है कहीं भी बना दो, आप बी में बना दो। तो इससे क्या होगा कि अगर ए खराब भी हो गया, ये वाला zone किसी वजह से खराब भी हो गया, तो बाकी के 3 सर्वर तो चलते रहेंगे। समझ आ रही है बात? तो guys this is called redundancy. आपको रिडंडेंसी मिल रही है, आपको बैकअप मिल, आपको हाई अवेलेबिलिटी मिल रही है, फॉल्ट टॉलरेंस मिल रहा है और बेहतर लेटेंसी मिल रही है। ये 4 चीजें पढ़ लीजिएगा क्या होती हैं। फॉल्ट टॉलरेंस, ये मेरी ही वीडियो में आपको मिल जाएंगे, VMware की एक सीरीज है वहां पे आपको मिल जाएंगे, टाइटल पढ़ दीजिएगा। Fault tolerance, high availability, latency, redundancy, ये 4 टर्म्स आपका होमवर्क है, ये पढ़ लीजिएगा। ऑल्दो मेरी जो VMware की सीरीज बनी हुई है, मेरे ख्याल से 8-9 लेक्चर ही है, ज्यादा नहीं है, उनको पढ़िएगा, ये सिनेरियो को समझने में ज्यादा हेल्प मिलेगी। मेरे यूट्यूब पर ही पड़ी हुई है, फ्री ऑफ कॉस्ट पड़ी है, technical guftgu चैनल पे जाइए, प्लेलिस्ट चेक करिए VMware virtualisation की और वहां से इन कॉन्सेप्ट्स को पढ़िए, ठीक है। I hope चले खांसी दोबारा शुरू होगी ज्यादा बोलने से। चले तो I hope आपको गाइज आज का लेक्चर बेहद दिलचस्प लगा होगा। बहुत सारी दिलचस्प चीजें लेके आने वाला हूं। Google cloud को बिल्कुल मतलब ऐसे करेंगे कि मतलब कहीं जरूरत ही नहीं पड़ेगी, और यूट्यूब पे इससे अच्छा कंटेंट, और मैं कहता हूं यूट्यूब पे नहीं सभी पेड प्लेटफॉर्म पे भी इससे अच्छा कंटेंट नहीं होगा, ये मेरी गारंटी है। तो इसके लिए हम पूरे आप कह सकते हैं डेडिकेटेड है, बहुत जल्दी लेकर आएंगे। और अब बात को किसी खूबसूरत शेर के साथ खत्म करते हैं। कल मैं कहीं पर एक शेर सुन रहा था इंस्टाग्राम के ऊपर, और वो शेर बड़ा खूबसूरत था, वो आपको सुनाना चाहूंगा कि रात के दरिया का किनारा भी कभी आएगा, रात के दरिया का किनारा भी कभी आएगा, वक्त का क्या है हमारा भी कभी आएगा, मेरे हिस्से में कभी आया था अच्छा कोई दिन, पूछना था कि दोबारा भी कभी आएगा। चलिए क्या पता, अब तो वक्त ही निकल गया। ख्याल रखें अपना और दुआ में याद रखें।